नमस्कार, प्रणाम, गोर लागतानी। हम हई अनुराग रंजन और रउआ देख रहल बानी khabar bhojpuri. हमनी के संगे आज झारखंड के लोकप्रिय गायिका शालिनी दुबे जी बानी। यहाँ के गोरखपुर में आइल बानी तो यहाँ के हम बहुत बहुत स्वागत करतानी अपना प्लेटफॉर्म पर।
नमस्कार, नमस्कार आप सभी को। थैंक यू सो मच मुझे khabar bhojpuri से जोड़ने के लिए।
सबसे पहला सवाल रउआ सही बा कि रउआ संगीत के दुनिया में कैसे आईनी?
अ, जब हमार जन्म भइल रहे हम वही दिन से संगीत के दुनिया में आ गइले रहनी, काहे कि हमार दादाजी, हमार पिताजी, हमार बड़ पापा सब संगीत के टीचर हवे और हम अभी तक जो भी कुछ सीखले बानी अपन बाबूजी से ही सीखले बानी। तो जब से पैदा भइनी है तब से ही भोजपुरी, अ, भोजपुरी ना संगीत के दुनिया में आ गई है।
अच्छा, अब अगला सवाल बा कि रउआ झारखंड से बानी और रउआ अलग अलग विधा के गाना गावेनी, तो रउआ भोजपुरी में भोजपुरी कहली चाहे संगीत के दुनिया में बहुत तरह के विधा बाटे, लोक विधा बाटे, निर्गुण बा, शास्त्रीय संगीत बा, तो रउआ सबसे पसंद माने कौन विधा पड़ेला?
जी। हम्म। अ, सबसे पहले तो क्योंकि हमारे घर में, अ, सब लोग, अ, संगीत से थे, सब, सब हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक सब सीखने वाले थे, तो सबसे पहले तो मेरी तालीम हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक की ही हुई है। बचपन से स-, शास्त्रीय संगीत के, अ, तरफ रुझान था। फिर जैसे जैसे समय बीतता गया, जैसे जैसे रुचि बढ़ती गई, तो लता जी के गाने ज़्यादा पसंद आने लगे। तब मुझे लगा कि शायद नहीं, शास्त्रीय से ज़्यादा मुझे लाइट और सेमी क्लासिकल ज़्यादा पसंद है। तो फिर ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते फिर उसके बाद एक समय ऐसा आया कि जब मुझे लगा कि यार फोक और ज़्यादा बेटर है, <laughs> सेमी क्लासिकल और, अ, बॉलीवुड से ज़्यादा बेटर है कि हम फोक में कुछ कर सकते हैं।
अच्छा, आ राउर रुझान माने भोजपुरी के तरफ कैसे हो गइल अचानक?
हाँ, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि, अ, मैं झारखंड से हूँ, प्रॉपर झारखंडी हूँ, क्योंकि मेरा ननिहाल ददिहाल सब कुछ झारखंड में है। ना मेरी लैंग्वेज भोजपुरी थी, मैं मगही बोलती हूँ, अ, लेकिन अचानक से ये ड्रास्टिक एकदम से चेंज, क्योंकि इससे पहले सुर संग्राम, अ, में जाने से पहले भोजपुरी से मेरा कोई लेना देना नहीं था, ना ही कोई नाता था।
जी।
लेकिन, अ, जब सुर संग्राम, अ, में मैं गई तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों से मिलना जुलना हुआ, काफ़ी लोग वहाँ पे आए थे, अ, काफ़ी फोक गाने वाले लोग आए थे। तो वहाँ पे जाने के बाद मुझे मालूम चला कि भोजपुरी की ये जो, अ, मतलब धारा है, ये जो कल्चर है, वो कितना ज़्यादा रिच है। शायद अगर मैं वहाँ नहीं जाती तो मुझे समझ भी नहीं आ पाता कभी कि शायद भोजपुरी में इतनी विधाएं हैं, इतने सारे चीज़ें, इतने एक्सपेरिमेंट हैं करने के लिए। तो वहाँ पे जाने के बाद सारी विधाएं कुछ कुछ सुनने के बाद मुझे ऐसा अपने आप ही इंटरेस्ट जग गया कि भोजपुरी में कुछ करना है, भोजपुरी अच्छी लगने लगी।
जी बिल्कुल। तब ई एगो और चीज़ बताई हमरा के कि रउआ गोरखपुर में आके कैसन लागताटे?
<laughs> गोरखपुर अभी तक सिर्फ नाम सुने थे गोरखपुर का कि गोरखपुर गोरखनाथ मंदिर है वहाँ पे, गोरखपुर का बिंदी बहुत फेमस है, ये सारे गाने वाने सुने थे मैंने, लेकिन कभी गोरखपुर आज तक कभी नहीं आई मैं। उत्तर प्रदेश आई भी तो बनारस या लखनऊ ये सब आई, कभी गोरखपुर आना नहीं हुआ।
जी।
लेकिन गोरखपुर आने के बाद इतना अच्छा लग रहा है, आई I mean mean, मतलब इतने अच्छे लोगों से मिलना हुआ, क्योंकि यहाँ आने के बाद सबसे अच्छी चीज़ मेरे लिए हुई कि मैंने मतलब ऐसे मैं मेरी मुलाकात ऐसे लोगों से हुई, वैभव सर हुए, आप हुए, सुशांत भैया हुए, फिर आदर्श हुए और सुधीर सर हुए, तो अब बहुत सारा नाम है, काफ़ी सा लंबा लिस्ट है। तो इन लोगों से मिलके ऐसा लगा कि नहीं, मैं मतलब मुझे ऐसा कभी फील ही नहीं हुआ इन चार दिनों में कि मैं झारखंड से बाहर हूँ। मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने ही घर में हूँ।
जी, तो रउआ जौन प्रोजेक्ट के माध्यम से यहाँ पहुँचल बानी, माने गोरखपुर में रउआ आगमन भइल बा, तो प्रोजेक्ट के बारे में कुछ जिक्र करी।
हाँ, आ, ये बहुत ही आ, एक प्यारा देवी गीत का प्रोजेक्ट है। आ, सर से आ, मेरी बात लगभग 2018 से हो रही है आ, इस चीज़ को लेके। उन्होंने कहा था शालिनी मुझे कुछ करना है तो मुझे कुछ सजेशन दो, पर मैं मतलब उस वक्त मैं समझ ही नहीं पा रही थी कि एक्चुअली में किन किन चीज़ों पे करना है। तो उस टाइम पे सारी चीज़ें नहीं हो पाई, लेकिन सर का वैभव सर का फ़ोन आया अचानक से मुझे कि शालिनी ऐसे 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 करना है, तो आ, मैंने तुरंत हामी भर दी कि हाँ सर बिल्कुल करना है। और यहाँ आने के बाद मुझे मालूम चला कि जो भोजपुरी की एक ट्रेडिशनल जो चली आ रही है, पचरा हो गया, फिर आपका जो देवी गीत हो गया, उससे हमने कुछ अलग करने का सोचा है। और ये बहुत ही खूबसूरत ट्रैक बना है, सुशांत भैया ने बहुत खूबसूरत ट्रैक बनाया है, सुधीर सर ने मिलके, सब लोगों ने मिलके इतना अच्छा बनाया है। तो ये एक ट्रेडिशनल फोक को कुछ नया करके हम आप लोगों के सामने परोसने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, जिस संस्था के माध्यम से आप यहाँ पर आई हैं, यायावरी भाया भोजपुरी, वह भोजपुरी में कहानियाँ लोगों को सुनाने का काम करता है, साथ साथ ही साथ वो विश्व की प्रसिद्ध कहानियों का अनुवाद करता है, तो उसको लेकर भी आप कुछ कहना चाहती हैं?
जी। जी, हम्म। हम्म। आ, आ, जैसे मैंने कहा कि सर से मेरी बात काफ़ी पहले से हो रही थी, काफ़ी पहले से सर बोल रहे थे कि हम ऐसा कुछ, उस वक्त बात ये हुई थी कि हम कुछ ऐसे ऑन एयर करने का ऐसा कुछ हुआ था कि आ, मुझे याद ठीक से नहीं है कि क्या एग्जैक्टली क्या बात हुई थी, बट उस टाइम पे आ, ये मेरे लिए बहुत ही नया कॉन्सेप्ट है कि कहानियाँ जो फेमस कहानियाँ हैं या जो एक वह सुप्रसिद्ध इंटरनेशनल लेवल पे जो कहानियाँ हमारी भारतीय कहानियाँ हैं उनको भोजपुरी में अनुवाद करके, क्योंकि भोजपुरी के व्यक्ति हर जगह पूरे विश्व में, आप कहीं भी कोई भी ऐसा जगह नहीं होगा शायद विश्व में जहाँ भोजपुरी लोग नहीं रहते होंगे या भोजपुर के लोग नहीं रहते होंगे। तो ये बहुत, जब मैंने पहली बार सुना मैंने तुरंत ऐप डाउनलोड किया, मैंने दो चार कहानियाँ सुनी और मुझे बहुत अच्छा लगा कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है ये यायावरी भोजपुरी का, ये कि उन्होंने मतलब भोजपुरी भाषावादी भाषा वाले लोगों के लिए बहुत एक बहुत ही अच्छा काम किया है।
अच्छा, अब रउआ हमरा से एगो चीज़ बताई कि रउआ संगीत के दुनिया में कब से बानी और का का खास एक्सपीरियंस बा?
हम्म।
संगीत के दुनिया में तो पहले ही बताया मैंने कि हम जब से पैदा हुए तब से ही हैं, लेकिन गाना कब से गा सकते हैं ये मेरे पापा को मालूम चला था जब मैं तीन साल की थी। हाँ, तीन साल की थी तो मैं ऐसे ही गुनगुना रही थी, तो तब उनको पता चला कि हाँ इसमें सुर है, ये गा सकती है आगे। तो फिर उन्होंने मुझे सिखाना चालू किया, जब सारेगामा बेसिक्स उन्होंने बताने लगे।
जी।
तो फिर सात आठ, हाँ सात आठ साल की उम्र से फिर मैं स्टेजेस करने लगी, जागरण करने लगी। तो सात आठ साल की उम्र से सो सो के उठ के फिर जागरण करती थी। तो आ, उसके बाद 2014 में अचानक से आ, ये चेंज आया कि रियलिटी शो में चली गई। रियलिटी शो में जाने के बाद पॉपुलैरिटी आ गई अचानक से। फिर उसके बाद फिर एक और चीज़ हुई कि इतना सब कुछ होने के बाद फिर अचानक से, क्योंकि मैं एलेवेंथ क्लास में थी, मुझे स्टडीज़ कंटिन्यू करनी थी, तो फिर मैंने इन सब चीज़ों से थोड़ी दूरी बना ली। तो एक एक स्टारडम पाने के बाद फिर अचानक से वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाना, एक उस टाइम पे थोड़ा मेरे लिए बहुत मुश्किल था वो चीज़ हजम करना कि ये स्टारडम और ये सारी चीज़ें हमेशा कांस्टेंट नहीं होती हैं।
बिल्कुल।
कांस्टेंट कांस्टेंट आपका काम होता है, वो आप करते रहेंगे तो आप इसमें मीडिया में रहेंगे, अगर आप छोड़ देंगे तो आपके जैसे हज़ारों हैं। तो मुझे वो ट्रुथ उसके बाद मालूम चला जब एक अचानक से एक स्टारडम के बाद एक अचानक से जो धरातल पे <laughs> मैं वापस से आई तो मुझे ऐसा समझ आया। फिर उसके बाद मैं फिर सारेगामापा में भी गई, लेकिन उसके बाद फिर मेरे सर पे कभी स्टारडम नहीं चढ़ा। फिर मैंने आ, काम करने के ऊपर भरोसा रखा कि अगर हम अच्छा काम करेंगे तो कभी ना कभी हम सक्सेसफुल होंगे ज़रूर।
संगीत के दुनिया में मानल जाला कि कलाकार के लगातार भ्रमण करत रहे के पड़ेला।
हम्म।
एक दूसरा से एक जगह से दूसरा जगह जाके गाना रिकॉर्ड कईल, शूट कईल, बहुत तरह के चीज़ बाटे ओमे।
हम्म हम्म।
तो रउआ मान के चली कि घर परिवार के एमे के तरह के सहयोग मिलेला?
इस मामले में तो मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ। मतलब मुझे ऐसा फ़ील होता है मैं प्रिविलेज्ड चाइल्ड हूँ कि मेरे मम्मी पापा ने आज मैं जो कुछ भी हूँ, क्योंकि मेरे घर में सभी गाने वाले हैं, सब के सब। अ, मेरी बहनें गाती हैं, मेरे बड़े पापा की सब गाते हैं, लेकिन वो मैं आज यहाँ तक इसलिए हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे फादर ने सेक्रीफाइसेस किए हैं मेरे लिए, और स्टिल वो गोरखपुर में हमें चार दिन से हैं, तो उन्होंने स्कूल स्कूल सब छुट्टी लेके लेके वो मेरे साथ हमेशा रहते हैं ताकि मैं अपना काम कर सकूं।
जी। बिल्कुल।
वो अपने काम को उतना इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं ताकि मैं सेफली अपना काम करके वापस घर आ सकूं। तो इस मामले में तो मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ कि मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और उनको कभी किसी चीज़ से कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। मैं दिल्ली में पढ़ती थी, मैं रांची में पढ़ती थी, उन्होंने मुझे जाने दिया। उनका कहना है तुम काम करो, तुम उड़ो, मेरा भरोसा है, काम करो बस।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिना परिवार के सहयोग के संगीत के दुनिया में एगो लड़की होके खास तौर पर उम, मकाम हासिल कईल, ओकरा के कंटिन्यू रखल आ लगातार प्रयास करत रहल बहुत मतलब संघर्ष के विषय बाटे आ परिवार के सहयोग रही तो बहुत आसान हो जाला सफ़र।
हाँ। हाँ, हाँ।
अब एगो चीज़ बाटे कि रउआ मान ली कि संगीत के दुनिया में लगातार काम कर रहल बानी त भोजपुरी के चाहे जौन भी दुनिया बा पॉपुलर कल्चर से हट के रउआ काम करतनी।
हम्म। हम्म।
माने पॉपुलर कल्चर में देखल जाला कि लोग हिट होके खातिर कुछो करे के आज के डेट में तैयार बाटे, लेकिन रउआ एगो अलग लीग से हट के साफ सुथरा बढ़िया कंटेंट जनता के सामने परोसे के, दर्शक के सामने परोसे के कोशिश कर रहल बानी। त ए एकरा बारे में रउआ कुछ बताई कि रउआ मने कबो ई मन में ना आवेला कि जौन स्टारडम रउआ हासिल भइल रहे उ फेर से हासिल हो जाओ कोनो भी तरीका से?
हम्म। <laughs> आ, नहीं, ऐसा नहीं, अब आ, मतलब अब ऐसा नहीं लगता है क्योंकि उस वक्त मैं छोटी भी थी, बहुत छोटी थी, तो उस वक्त चीज़ें उतनी नहीं समझ आती थी। लेकिन ये हमेशा समझ आता था मुझे कि ये बुरी चीज़ है, ये अच्छी चीज़ है। अच्छी चीज़ में थोड़ा टाइम लगता है, बुरी चीज़, क्योंकि मेरी माँ ने हमेशा मुझे बताया कि बेटा अपने रास्ते, अपने उसूलों के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत करना।
जी।
एक बुरा रास्ता होता है जिसमें जल्दी सक्सेस मिलती है, एक अच्छा रास्ता होता है जिसमें टाइम लगता है। तो अच्छा रास्ता लॉन्ग लाइफ तुम्हें कामयाबी देगा। तो ऐसा नहीं है कि मुझे काम नहीं मिले, बहुत मिले, सुर संग्राम और ये सारी चीज़ें करने के बाद बहुत काम मिले, लेकिन मेरा ये हमेशा से कहना रहा है कि ऐसे गाने का या ऐसे कंटेंट का क्या मतलब जब आप अपने परिवार को ही नहीं सुना सकते, जब आप अपने परिवार के अपने परिवार के पास ही नहीं बता सकते कि ये आपने गाया है। तो और मैं ऐसी फैमिली से भी थी कि मुझे अ, एक तो मैं खुद लाइट गाने वाली, तो ऐसे ही लोग मुझे ऐसे कहते थे कि लाइट गाती है, क्लासिकल नहीं गाती है, तो ऐसे मुझे थोड़ा सा ऐसा छोटा फील होता था। ऊपर से मैं अगर ऐसा कोई काम करने लगूँ जिसमें ऐसा कुछ हो तो फिर तो मुझे घर निकाला घोषित कर दिया जाएगा। तो ये डर मेरे मन में हमेशा रहा कि मेरे लिए मेरा परिवार बहुत इम्पोर्टेंट है, शायद मेरे संगीत से भी ज़्यादा मेरे लिए मेरे फादर और मेरी मदर और मेरा परिवार सबसे ज़्यादा ऊपर है।
जी बिल्कुल।
तो उनके लिए मैंने हमेशा ये चीज़ है कि नहीं, ये नहीं बेटा शालिनी, यहाँ नहीं, थोड़ा वेट कर लो, <laughs> इधर इधर थोड़ा टाइम लगेगा पर इधर ही काम अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये चीज़ें मेरे मन में हमेशा रही और ये कभी नहीं आता कि अम, शायद मुझे वो स्टारडम मिल जाए या कुछ भी। मैं मुझे बस अब दिमाग में बस ये रहता है हम काम करेंगे अच्छा तो हमें रिकग्नाइजेशन मिलेगा।
बिल्कुल, अगर काम सही तरीका से साफ सुथरा तरीका से कइल जाई तो जरूर जनता से कनेक्ट होई, दर्शक कनेक्ट होई।
हम्म।
अब ह- रउआ khabar bhojpuri के दर्शक खातिर दू चार लाइन अगर गुनगुना दी तो बहुत बढ़िया रही।
आ, Khabar Bhojpuri, हाँ। आ, तो अब आ, आने वाला जो प्रोजेक्ट है वही गुनगुना दूँ या फिर <laughs> कुछ और कुछ और गुनगुना देती हूँ?
कुछ और कुछ और गुनगुनाइए, वो तो जनता के सामने ऑटोमेटिक आने वाला है।
हाँ हाँ, वो अचानक से आ, आए तो ज़्यादा बेटर है।
जी।
<clears throat> गोरखपुर में हूँ तो वही सुना देती हूँ। <clears throat> गोरखपुर के हो गोरखपुर के, गोरखपुर के हो गोरखपुर के, निकला गेट खुलिया गोरखपुर के, हो निकला गेट खुलिया गोरखपुर के। बलिया के सतुआ देवरिया के मरीचा, देवरिया के मरीचा, देवरिया के मरीचा, बलिया के सतुआ देवरिया के मरीचा। अरे मोटकी मुरैया जवनपुर के, मोटकी मुरैया जवनपुर के, हो निकला गेट खुलिया गोरखपुर के, हो निकला गेट खुलिया गोरखपुर के।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब एगो चीज़ हम रउआ से जा- माने अपना दर्शक खातिर चाहे जो नया पीढ़ी के लोग बाटे जे संगीत के दुनिया में आवे के चाहताटे, स्टारडम हासिल करे के चाहताटे, आ ओकरा खातिर कुछो करे खातिर तैयार बाटे, ओकरा खातिर रउआ का सीख देवे के चाहतानी अपना माने मंच के माध्यम से?
आ, इसके लिए कुछ सीख देने की ज़रूरत नहीं है आ, क्योंकि अब वक्त बदल रहा है और बहुत हद तक बदल भी चुका है। अब ऐसा है कि जो ऐसे काम करते हैं, सबसे पहली बात है कि आपका अपना ज़मीर एक होना चाहिए जो आपको गवाही दे अच्छे काम और बुरे काम के लिए, जो आपको बताए कि आप अच्छा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। लेकिन जो भी लोग ऐसे कुछ भी करने के लिए तैयार है तो उनका कोई फ्यूचर नहीं है। मेरा ये कहना है कि आप, हो सकता है आप बहुत बड़े स्टार बन जाएं, हो सकता है आपका बहुत बड़ा नाम हो, हो सकता है आप 10 से 20 साल चल जाएं, लेकिन उसके बाद क्या? उसके बाद आप नहीं कुछ कर सकते हैं, क्योंकि एक मिनट के लिए आपको आत्मग्लानि खुद होगी कि मैंने क्या किया, मैंने पैसे तो कमा लिए, मैंने एक स्टारडम तो पा लिया, लेकिन वो आपको आत्मसंतुष्टि नहीं मिलेगी ना। फिर उसके बाद क्या करेंगे आप, जब आपका स्टारडम घट जाएगा, कोई दूसरा आ जाएगा आपकी जगह पे, तब उसके बाद क्या करेंगे आप? लेकिन अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आप लाइफ टाइम, लाइफ हमेशा एवरग्रीन रहेंगे। जैसे आज लता जी हैं, उनके नहीं रहने के बाद भी उनकी जगह कोई नहीं ले सकता है। तो भोजपुरी में भी एक ऐसे इंसान को अब मेरे ख्याल में होना चाहिए। वैसे तो हैं बहुत सारे लोग, लेकिन फिर भी अब हमारी नई पीढ़ी में से किसी ना किसी को आना चाहिए। अब नई पीढ़ी को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी चाहिए कि जो चीज़ें थी ठीक है, थी थी, लेकिन अब जो समय बदल रहा है उसके, उसको ठीक करें और अपनी जो धरोहर है उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करें।
बिल्कुल बिल्कुल, नया पीढ़ी के अच्छा काम करही के पड़ी आ जरूरी भी बाटे समाज खातिर अच्छा काम कईल। khabar bhojpuri परिवार रउआ के भविष्य खातिर बहुत शुभकामना देताटे, बधाई देताटे कि आगे रउआ यही तरह लगातार बढ़िया काम करत रही आ जनता के सामने, दर्शक के सामने एगो ब- बेहतर विकल्प, जना विकल्प के कमी के रोना रोवल जाताटे कि भोजपुरी में चाहे कोनो भी पॉपुलर कल्चर में विकल्पे नइखे तो हमरा मजबूरी बा देखल, वो चीज़ के रउआ बदले में जौन रउ- अहम योगदान बाटे उ आगे भी जारी रहो, एकरा खातिर शुभकामना आ बधाई देत khabar bhojpuri परिवार रउआ के गो- गोरखपुर में आवे खातिर आ ए प्रोजेक्ट से जुड़े खातिर बहुत उम, बेहतरीन काम करे खातिर बहुत बहुत रउआ के धन्यवाद देताटे।
Thank you. हम्म। हाँ। हाँ। जी।
आ ये प्लेटफॉर्म पर अपन समय देवे खातिर khabar bhojpuri के यूट्यूब चैनल खातिर ये इंटरव्यू के उम, पर मने रउआ समय देवे खातिर हमनी के बहुत बहुत आभारी बानी सर।
Thank you.
धन्यवाद।
Thank you, thank you.